So hey guys, welcome back to our channel. और आज एक बार फिर से हम खेलने वाले हैं pokemon heartgold को। और आज तुम सभी मेरी टीम को देख सकते हो, हमारी टीम काफ़ी ज़्यादा स्ट्रांग हो चुकी है। बेसिकली मैंने सभी को ट्रेनिंग करवा दी है, बस मैंने ईवी को ट्रेनिंग नहीं करवाई क्योंकि मुझे नहीं लगता अभी उसको ज़रूरत है। और ना गाइस, पिछले बार हमारी टीम में नए नए पोकेमॉन्स आए थे, जैसे कि रेड गैराडॉस, और हमारे कुछ पोकेमॉन्स इवॉल्व भी हो गए थे। और हम मिले थे लेंस से, उसने हमें यहाँ पर आने को कहा था और ये रहा Lance, Dragonite hyper beam. Okay, इसने हाइपर बीम का यूज़ किया। तुम इतनी देर कैसे हो गई हनी? जैसे कि मुझे लगा ही था, वो अजीब से रेडियो सिग्नल यहीं से आ रहे थे। यहाँ पर सीढ़ियाँ हैं। हनी, हमें अलग अलग होके इस जगह को पहले चेक कर लेना चाहिए। मैं पहले जाता हूँ। और गाइस यहाँ पर ड्रैगनाइट के साथ में लेंस यहाँ नीचे चला गया है। और ये है टीम रॉकेट का हेडक्वार्टर। और यहाँ पर यार पर्शियन का स्टैचू भी है। तो ये क्या हो रहा है? अच्छा, ये यहाँ का मतलब अलार्म टाइप का सिस्टम है। तो यहाँ पर हमारी बैटल हो गई है। वाओ, तो इस बैटल को ना जल्दी से करते हैं। तो यार यहाँ पर टीम रॉकेट है, इसका मतलब ये होता है यहाँ आसपास जियोवानी भी हो सकता है। ओके, तो यहाँ पर एक और पर्शियन अलार्म है, ये रहा। तो अब हमारी बैटल होगी, तो मैं इस बैटल को भी जल्दी से कर लेता हूँ यार। ओके, तो यहाँ पर हमने सभी को हरा दिया है और I think ना मुझे नीचे ही जाना है मुझे लगता है। और ये क्या है? I think ये pokemon है। कौन सा? इलेक्ट्रोड। ओके, ये वोल्टर्ब है यार, मुझे लगा इलेक्ट्रोड है, पर यहाँ पर वोल्टर्ब है। बस ये फटे ना यार। तो मुझे यहाँ पर रन करना चाहिए सिंपली, हम यहाँ से निकलने वाले हैं, तो जल्दी से चलते हैं आगे। ओ नो, एक और बैटल। तो ये कौन सा pokemon होने वाला है? ये है जियोडूड। नाइस, जैसा कि मुझे लगा ही था, जियोडूड है। नाइस, तो आप जल्दी से इसे भी रन करते हैं और आगे चलते हैं। जल्दी जल्दी रन करना होगा, मुझे एक भी बैटल नहीं करनी है, बस एक कदम और। ओ नहीं, इस वाले का कलर अलग है। तो ये कौन सा? Koffing, Koffing, I think Koffing या वीजिंग। ओके, कॉफिंग है ये। नाइस, मुझे लगा ही था कॉफिंग या वीजिंग, मैंने गैस सही की है सारे। तो अब यहाँ से ना जल्दी से रन करते हैं। और यार वैसे तो मुझे लगता है हमें नीचे साइड ही जाना चाहिए था, साइड में भी रास्ते थे, तो यहाँ स्टेयर से जाना ठीक होगा। पहले नीचे जाके देखते हैं। ओ, तो यहाँ पर लेंस है, ये रहा। क्या तुम ठीक हो? तुम्हारे पोकेमॉन्स थके हुए और हर्ट लग रहे हैं, उन्हें थोड़ी सी मेरी मेडिसिन दे दो। तो इसने हमें मेडिसिन दी है यहाँ पर, जिससे हमारे पोकेमॉन्स पहले के जैसे ठीक हो जाएं। और अब ना हमारे पोकेमॉन्स तैयार हैं सभी से लड़ने के लिए। तो यहाँ पर आगे चलते हैं। मतलब इसका मतलब ये है गाइस कि आगे ना बहुत सारी बैटल्स होने वाली हैं। और ये क्या है? The radio transmitter. It seems that this door checks the voice of the person saying the password before it opens. अच्छा, तो इसका मतलब ये होता है ये तभी खुलेगा जब हम वॉइस से करेंगे। तो यार एक और बैटल।
वो जो गेट था ना गाइस, वो सिर्फ वॉइस पासवर्ड से ही खुलने वाला है, वो भी उसी पर्सन की वॉइस से जिसने उसे लॉक किया था। ओके, तो यहाँ पर फिर से लेंस है। Honey, in order to unlock the door to the radio transmitter you need the voice of a certain person. The name of the person is Petrol, the Team Rocket executive. I have found out he is hiding in their leader's office. Unfortunately tough, the room is also protected with a password. Honey, we need the password to their leader's office first. अच्छा, तो पहले ना हमें उस पासवर्ड को लेना होगा लीडर्स ऑफिस के, और जो मेन जिसके पास में पासवर्ड है वो टीम रॉकेट का एग्जीक्यूटिव है और वो इसी रूम में कहीं पर छुपा है। तो मुझे ना उसके पास में जाकर पासवर्ड लेना होगा उस मेन गेट का। तो उसके पास में चलते हैं, पर ना उसके पास में जाने के लिए भी हमें यहाँ पर एक पासवर्ड खोलना होगा। तो हाँ, इन सब को करने के लिए थोड़ा सा टाइम लगेगा। तो मुझे ना यहाँ पर दो पासवर्ड ढूंढने हैं किसी दो के पास में। तो यहाँ पर ऊपर साइड में चलते हैं। और ये मैंने अपने ईवी को क्या किया, अभी अभी मैंने अपने ईवी को क्या किया यार, पता नहीं वो नर्वस क्यों हो गया, मैं तो उसके साथ में खेलने वाला था। तो यहाँ पर ना हम अपने शॉन को आगे करते हैं और यहाँ पर ऊपर साइड में चल के देखते हैं यहाँ पर क्या है। मुझे I think नीचे साइड में जाना चाहिए। और ये एक और पोकीबॉल थी, इसमें है TM49 snatch. अच्छी बात है, एक फ्री में TM मिल गया। I think मुझे नीचे साइड में जाना चाहिए। यहाँ पर पहले देखते हैं। ओके, यहाँ पर एक मेंबर है टीम रॉकेट का, तो मुझे इस बैटल को भी जल्दी से करना होगा। ओके, इस बैटल को भी गाइस जल्दी से करते हैं यार। Okay, you are challenging me to a battle. अच्छा, ये कुछ कह भी रहा है, I like that if you can beat me. अच्छा, तो इसने हमसे ये कहा कि अगर हमने इसे हरा दिया ना तो ये बंदा हमें यहाँ का पासवर्ड बताने वाला है। तो ये तो यार कमाल की बात है, इनके पास में पासवर्ड है। इसके पास में एक रेटिकैट है, एक मोटा सा रेटिकैट लेवल 19 का। तो इसकी मैं वाट लगाने वाला हूँ एक डिस्चार्ज से। I think ये फेंटेड हो ही जाएगा। ओके नाइस, एक बार में ख़त्म हो गया। अब ये मुझे पासवर्ड बताएगा। वाह, मुझे पता नहीं था मुझे पासवर्ड ऐसे मिलने वाला है। देखते हैं। अच्छा, रेटिकैट टेल, तो यहाँ का पासवर्ड है रेटिकैट टेल, पहला पासवर्ड। तो इससे एक और बार बात करते हैं। The password for the boss door Raticate tail. अच्छा, हमें दो पासवर्ड की ज़रूरत है। तो यहाँ पर सबसे पहले हम इन दोनों पोकीबॉल को लेते हैं। इसमें है एक्स स्पेशल, ठीक है। दूसरे वाले में क्या होने वाला है देखते हैं चलकर। इसमें क्या है, एक प्रोटीन है। मुझे लगा कुछ और अच्छा सा मिलने वाला है। अच्छी बात है, प्रोटीन भी ज़रूरी है। तो यहाँ पर ना ऊपर साइड में चलते हैं। अब हमें दूसरा वाला पासवर्ड भी ढूंढना है। तो I think यहाँ पर होगा एक, ये रहा। I think इसी के पास में होना चाहिए। Do I know the password? क्या मुझे पासवर्ड पता है? शायद, पर मैं तुम जैसे कमज़ोर को नहीं बताने वाली। ओके, तो मुझे इसे हराना होगा और इससे पता करना होगा पासवर्ड आकर है क्या। तो इसके पास में दो पोकेमॉन्स हैं।
एक है एकिन्स, नाइस, और दूसरा वाला कौन सा होने वाला है? तो इसे तो मैं एक ही अटैक में ख़त्म कर दूंगा अपने शॉन के। शॉन काफ़ी ज़्यादा स्ट्रांग हो चुका है, तुम इसे देखो यार, उसके मूव सेट को देखो, उसके लेवल को देखो, पहले से वो बहुत ज़्यादा स्ट्रांग है। ओके, इसने एक ही बार में ख़त्म कर दिया एकिन्स को, नाइस। इसका सेकंड pokemon कौन सा होने वाला है देखते हैं। यहाँ पर इसका सेकंड pokemon है ग्लूम। तो ग्लूम के लिए मुझे I think ना हेराक्रॉस का यूज़ करना चाहिए था, पर यहाँ पर मैं यूज़ करूँगा अपने एंग का, क्योंकि इसके पास में एडवांटेज है। यार एंग हमारा क्या कमाल का दिख रहा है, जस्ट देखो उसे यार, उसके फेस को देखो, काफ़ी ज़्यादा कूल दिख रहा है। मुझे रियली बहुत ज़्यादा पसंद है टाइप्लोजन, और यहाँ पर उसका लुक ना हमेशा की तरह बहुत ज़्यादा कूल दिख रहा है। और वैसे भी यार हमारा जीतना पक्का ही था, क्योंकि हमारे पास में टाइप का एडवांटेज है और इतना ज़्यादा लेवल भी है, तो हमने इसे हरा दिया। अब ये मुझे पासवर्ड बताएगी, और यहाँ का पासवर्ड है स्लोपोक टेल। ये कैसे पासवर्ड थे? एक वहाँ पर टेल था, दूसरा टेल, और यहाँ पर स्लोपोक टेल। तो दोनों पासवर्ड ना हमें मिल चुके हैं, बट it's useless. अच्छा, हमारे पास में दोनों पासवर्ड है तो मुझे कोई भी ज़रूरत नहीं है। यहाँ से ऊपर से चलते हैं। I think मुझे नीचे साइड में जाना है या ऊपर? पहले नीचे साइड में चल के देखते हैं। I think ना मुझे ऊपर ही साइड जाना चाहिए था, क्योंकि ये वाला पासवर्ड तो यार वॉइस पासवर्ड है, तो ये वाला तो नहीं खुलने वाला। I think ना मुझे ऊपर ही जाना है, क्योंकि ऊपर वाला पहले हमें खोलना होगा टीम रॉकेट के बॉस के पास का, उसके बाद में हम नीचे जा पाएंगे, क्योंकि उसी को पता है यहाँ का पासवर्ड नीचे वाले का। तो यहाँ पर तो नहीं जाना, I think यहाँ नीचे साइड में जाना है, देखते हैं चलकर। तो यहाँ पर क्या है, एक और बैटल यार। तो चलो इसे भी हमने हरा दिया, अब नीचे चलते हैं। I think यहीं पर जाना होगा, टीम रॉकेट हेडक्वार्टर। ओ ये रहा वो गेट, एक और गेट। I think ना हमें यहीं का पासवर्ड मिला है। और ये कौन है? ये तो सिल्वर है। ये यहाँ पर क्या कर रहा है Silver? So you are messing with them again. बिल्कुल यार, you must really like Team Rocket so much. No, tell me who was the guy in cave who use dragon type Pokemon. वो तो लेंस है। My Pokemon were no match at all. ये भी नहीं हरा पाया। I don't care that I lost, I can beat him by getting stronger Pokemon. It's what he said that bothers me. He told me that I don't love and trust my Pokemon enough. Okay, I am furious that I lost to a bleeding heart like him. Oh my god. I don't have the time for the likes of you. हमें भी टाइम नहीं है यार इससे बैटल करने का। चल जा भाई, आराम से जा, हमें भी तो उससे बैटल नहीं करनी है, कोई शौक नहीं बैटल करने का। ये बंदा ना एक तो लैंस से हार गया, ऊपर से हमें कह रहा है कि इसे हमसे बैटल करने में कोई भी इंटरेस्ट नहीं है। वैसे हमें इससे बैटल करने में कोई भी इंटरेस्ट नहीं है। अभी ना हार जाता आराम से। और यहाँ पर हमने गेट को खोल दिया है, नाइस। ये कौन है? ये तो जियोवानी है। जियोवानी यहाँ पर है। We been waiting for you, so you are Honey. Yes बिल्कुल, हम हैं Honey. Me, you don't know who I am. तुम्हें नहीं पता मैं कौन हूँ? मैं हूँ Giovanni, the majestic Giovanni himself. वाह हा हा हा।
हाँ, I don't sound anything like Giovanni, I don't even look like Giovanni, how come I work so hard to mimic him. अच्छा ये रियल जियोवानी नहीं है, ये बस कोई नकली जियोवानी है, ये पेट्रोल है यार। I am team Rocket executive. अच्छा ये वही टीम रॉकेट का एग्जीक्यूटिव है जो कि पासवर्ड रखा हुआ है यहाँ का, और ये जियोवानी बना हुआ था। बेसिकली यार जियोवानी तो गायब है। That room is protected with a special password, the password is hail Giovanni, surprise to hear it from me. अच्छा यहाँ का पासवर्ड है hail Giovanni. Knowing the password won't help you tough. Oh the door won't open unless I see the password, it only reacts to my voice. अच्छा गाइस तो यहाँ पर पासवर्ड कोई भी काम नहीं आने वाला, मतलब ना जब तक ये बंदा ना अपनी खुद की वॉइस से वहां पर पासवर्ड नहीं कहेगा तब तक ना कुछ भी नहीं खुलने वाला है। इसे वहां पर कहना होगा हेल जियोवानी और इसी की वॉइस में, तभी वो गेट खोलने वाला है। तो ये तो बहुत ही बड़ी दिक्कत हो गई, ये तो आसानी से नहीं बोलने वाला। पहले मुझे ना इसके पोकेमोन्स को हराना होगा, उसके बाद में देखते हैं क्या होता है। वैसे यार स्टोरी को आगे बढ़ना है तो पासवर्ड तो हमें पता चल ही जाएगा, मुझे टेंशन नहीं है। वैसे भी पासवर्ड अभी नहीं तो कभी ये बता ही देंगे, वरना हम गेट खोल के भी चले जा सकते हैं। कुछ भी करेंगे, हो सकता है लेंस हमें ले जाए अपने ड्रैगनाइट के ऊपर से, यहाँ पर कुछ भी हो सकता है क्योंकि ये स्टोरी है तो यहाँ पर ना कुछ खास ही होने वाला है, देखते हैं। और इसका एक और pokemon है कॉफिंग, तो कॉफिंग को हराना भी आसान होगा हमारे लिए, कोई भी दिक्कत नहीं है। लेवल 22 का कॉफिंग है। हम यार सिंपली इसे डिस्चार्ज से ख़त्म करने वाले हैं। और यार तुम लोग देख रहे होगे मैं बहुत टाइम से शॉन का यूज़ कर रहा हूँ। मुझे बेसिकली यार ये pokemon ना जब से मिला है, मतलब जब से हमारा शॉन इवॉल्व हुआ है, मुझे ये pokemon बहुत ज़्यादा पसंद आ चुका है। रियली मैं इसका यूज़ बहुत ज़्यादा करने वाला हूँ। अभी हमारी टीम में यार देखो कितने ज़्यादा स्ट्रॉन्ग pokemon हो चुके हैं। हमारे पास में टाइप्लोजन है, एक एम्फ्रॉस है, गोलबैट है और हेराक्रॉस भी है और एक और है क्वैक्सायर। तो हमारी टीम काफ़ी ज़्यादा अच्छी है। बस हमें ईवी को इवॉल्व करना है, जिसके बाद में हमारे पास में अम्ब्रियन या तो एस्पियन में से कोई एक pokemon आएगा जो कि सच में कूल लगेगा। दो में से कोई भी मिल जाए, दोनों ही बहुत ही कूल है। तो यहाँ पर हमने इसे हरा दिया है। अब हो सकता है ये हमारा साथ दे पासवर्ड को बताने के लिए। Since disbanding Team Rocket 3 years ago, our Giovanni has been missing. ठीक है, but we are certain been waiting for the right time for our revival. Nice, तो इनका ये प्लान था। तो गाइज इसका मतलब ये है losing to you won't change the fact that you are unable to get in the radio transmitters room. तो गाइज इसका कहना ये है 3 साल पहले जब ये हारे थे, मतलब जब से इन्हें रेड ने हराया था तब से ना ये लोग गायब थे, पर इनका जो बॉस है वो ना अभी तक गायब है। ओके, ये कौन है? Murkrow. Hail Giovanni. Murkrow is mimicking the voice of Petrel. अच्छा तो ये जो pokemon है ना ये पेट्रल की वॉइस की मिमिक करके वहां से पासवर्ड को खोल देगा। तो हमें ना इसके पीछे जाके गेट तक पहुंचना होगा और वहां जाकर ये अपने पासवर्ड को कहने वाला है, तो हो सकता है गेट खुल जाए। तो चलकर देखते हैं, वो यहीं से गया था I think. ये रहा।
The password is hail Giovanni. Giovanni की जय हो, हाइड्रा की जय हो। तो चलते हैं इसके पीछे एक और बार। यहाँ से ये गया है, I think ना ये गेट के पास में जाने वाला है और हम इसके पीछे पीछे जाएंगे और ये गेट के पास जाकर वहां पर पासवर्ड को बोलेगा। और ये रहा एक बार फिर से हेल जियोवानी। तो यार फिर से चलते हैं इसके पीछे। ये फिर से गया है, तो यहाँ से गया होगा I think ऊपर साइड में, क्योंकि यहीं पर गेट था। तो यहाँ पर चलते हैं। ओके ये रहा फिर से हेल जियोवानी। <laughs> एक और बार हेल जियोवानी की जय हो। तो चलते हैं ऊपर, जियोवानी की जय हो। तो कमेंट्स में लिखना है जियोवानी की जय हो। The password is Giovanni की जय हो। और एक और बार इसने यहाँ पर कहा और ना ये गेट खुलने वाला है इसके पासवर्ड की वजह से। ओ नाइस, सिस्टम ने इसकी वॉइस एकदम कैच कर ली, एकदम मैच हो गई है वॉइस और गेट खुल चुका है। वाओ। और ये क्या है? Hold it right there. ओ ये कौन है? Ariana, we can't let a brat like you do as you please forever. It hurt Team Rocket's pride over and over again, making it lesson. You see. अच्छा देखते हैं यार। So it's time to finish you, however strong you may be. If the two of us fight at the same time, you have no. अच्छा तो भैया चीटिंग हो रही है यहाँ पर। Chance of winning, do you agree? बिल्कुल नहीं। No no, I am not allow this, I am not allow this, I am not allow this. ये चीटिंग है, ये दोनों मेरे से अकेले बैटल करेंगे। ओ तो यहाँ पर लेंस आ चुका है अपने ड्रैगनाइट के साथ में। A 2 on 1 battle, that is so unfair. आ जाओ बच्चों, हम इसका साथ देंगे। तो गाइज यहाँ पर हमारा साथ देने आए हैं लेंस, खुद एक चैंपियन यहाँ पर हमारा साथ देगा बैटल में। तो अब ना ये बैटल काफी ज्यादा मजेदार होने वाली है, रियली काफी ज्यादा। हम ड्रैगनाइट के साथ में लड़ेंगे और सबसे अच्छी बात यह है यहाँ पर बाहर मेरा एम्फ्रॉस है। इसका मतलब ये होता है एम्फ्रॉस और ड्रैगनाइट एक साथ लड़ने वाले हैं इन दोनों से। तो गाइज यहाँ पर एक ओपी बैटल होने जा रही है। वाओ, काफी ज्यादा मजेदार हो रहा है। क्या लग रहे हैं हमारे ट्रेनर से यार, दोनों के दोनों काफी कमाल के दिख रहे हैं। और ये गए दोनों पोकेमॉन्स। वाओ, एक शॉन और ड्रैगनाइट दोनों काफी ओपी दिख रहे हैं और दोनों का लेवल भी ना लगभग सेम ही है, काफी ज्यादा है। तो यार यहाँ पर सबसे पहले ना मैं ड्राउजी को हराऊंगा क्योंकि वो हिप्नोसिस का यूज करता है जिससे हमारे pokemon स्लीप हो सकते हैं। तो उसे हराना सबसे ज़्यादा जरूरी है, पहले उसे हराते हैं, बाद में आरबॉक को देखेंगे। तो यहाँ पर मैंने ड्राउजी को एक ही बार में ख़त्म कर दिया है, सिर्फ एक ही अटैक से वो पूरी तरह से ख़त्म हो चुका है। अच्छी बात है। और अब बचा है सिर्फ एक pokemon आरबॉक। नहीं भैया, इनके पास में इतने सारे पोकेमॉन्स हैं। चलो कोई बात नहीं, नेक्स्ट pokemon ग्राइमर है, तो ग्राइमर के लिए भी हम इसी का यूज़ करेंगे। और ये आया ड्रैगनाइट।
वाओ, ओ भाई इसने एक ही बार में ख़त्म कर दिया, दिखा दिया ये कितना ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है। मुझे लगा था ये कोई भी काम नहीं करेगा, पर ये सच में यार काफ़ी कमाल का है। इसने एक ही बार में ख़त्म कर दिया और मैंने भी ग्राइमर को एक बार में। नाइस, दोनों ही पोकेमोन्स यार एक एक अटैक में अपने अपोनेंट्स को ख़त्म कर रहे हैं, ये तो अच्छी बात है। और दोनों यार बहुत ही ओपी दिख रहे हैं। एक दिन ऐसा होगा ना जब हम लेंस का सामना करेंगे तो मैं ज़रूर अपने एम्फ्रॉस को आगे रखने वाला हूँ ड्रैगनाइट का सामना करने के लिए। तो इस बात को गाइस याद रखना, हम आने वाले टाइम में ना ड्रैगनाइट और एम्फ्रॉस की बैटल करवाने वाले हैं। हमारा शॉन लड़ेगा ड्रैगनाइट से और देखेंगे कौन जीतने वाला है। तो वो ना एक सुपर अमेजिंग बैटल होगी, सच में मज़ा आएगा। और यहाँ पर ना हमने इसे हरा दिया, बस इसका लास्ट pokemon है ग्लूम। तो ग्लूम को पहले कौन हराएगा? वैसे यार गाइस मेरे पास में भी एक मूव सेट है, पर मैं सोच रहा था ना कौन से मूव्स का यूज़ करूँ शॉन के लिए। तो मुझे कमेंट्स में बताना शॉन का मूव सेट मुझे कौन सा रखना चाहिए, कौन से मूव सेट अच्छे होंगे इसके लिए। और यहाँ पर यार हमारे अटैक ज़्यादा भी इफेक्टिव नहीं है ग्लूम के ऊपर, तो मुझे क्या करना चाहिए? I think मुझे pokemon को चेंज करना नहीं यार, इससे बेटर है हम सिग्नल बीम का यूज़ करें। I think ये अटैक कुछ काम आए और बाकी तो ड्रैगनाइट संभाल लेगा। ओ भाई साहब, ड्रैगनाइट ने एक ही बार में उसे ख़त्म कर दिया, तो ये काफ़ी कमाल की बात थी, मुझे ज़रूरत ही नहीं पड़ी। अच्छी बात हमने इसे हरा दिया है टीम रॉकेट को। It's too bad. Okay भाई हो गया, हमने इन्हें रोक ही दिया जो भी थी, ये काफ़ी कमाल की बैटल थी ये वाली। But that's fine, the broadcast experiment was total success, it doesn't matter what happens to the hideout now. Okay, तो इनका जो भी प्लान था वो पूरा हो चुका है। और जो इनका मतलब बंदा है जियोवानी, वो तो गायब है, पूरी तरह से वो गायब है, यहाँ पर नहीं है Giovanni. Sorry honey, I saw how well you were doing, so I just hung back. Now all there is left to do is to turn off that odd radio signal. अच्छा, तो रेडियो सिग्नल ऑफ करने इस मशीन से। ये कौन सी मशीन है? अच्छा, तो मुझे कैसे करना होगा ये चीज़? शायद लेंस मुझे बताएगा। It's this machine that's causing all problems. So guys, हमें ना इन इलेक्ट्रोड्स pokemon को हराना है। इन्हें हराने के बाद में वो मशीन अपने ही आप डीएक्टिवेट हो जाएगी, क्योंकि यही इलेक्ट्रोड पोकेमोन्स उस मशीन को पावर दे रहे हैं। तो अगर हम इन्हें ख़त्म कर दें तो मशीन में पावर नहीं मिलेगी और वो ऑटोमेटिकली बंद होने वाली है। तो इसे यार जल्दी से ऑफ करते हैं इन्हें हराने के बाद में। ओके, तो इन्हें हराते हैं। मैं थंडर शॉक का यूज़ क्यों कर रहा हूँ यार? फिलहाल तो यार हमें यहाँ पर दूसरे pokemon की ज़रूरत है, तो मुझे सिंपली रन करना चाहिए। pokemon को चेंज करते हैं यहाँ से। ओके, शॉन नहीं, यहाँ से हरकुलस को बाहर बुलाते हैं, ये हरा पाएगा आसानी से।
तो यहाँ पर हमारा हारकुलस आ चुका है, इसका लेवल भी काफ़ी ज़्यादा अच्छा है। इसने हमारे ऊपर स्पार्क का यूज़ किया तो हमारे ऊपर ज़्यादा काम नहीं आने वाले यार। ठीक है, ज़्यादा हेल्थ नहीं गई, हम क्लोज कॉम्बैट का यूज़ करेंगे। I think इस वाले अटैक से ये एक ही बार में ख़त्म होने वाला है। और गाइस ना मुझे ऐसे करके तीनों को हराना होगा, उसके बाद में ये मशीन ऑफ होने वाली है। ओके, तो हमने इसे हरा दिया, पहला वाला तो फेंटेड हो गया और हमें काफ़ी ज़्यादा पॉइंट्स मिले, तो पहला वाला डीएक्टिवेट हो गया है। अब गाइस हम लोग ना तीनों को जल्दी से ऐसे ही करते हैं। तो यार यहाँ पर तीनों कंप्लीट हो चुके हैं, तो अब आगे चलते हैं, देखते हैं कौन है। लेंस ये रहा, इसने दूसरे वाले साइड को संभाला था और हम दूसरे साइड थे, और वो फाइनली सिग्नल जो अजीब से आ रहे थे वो बंद हो चुके हैं और सब कुछ एकदम नॉर्मल हो गया है। वाह, अब हम यहाँ से जा सकते हैं, सारा काम कंप्लीट हुआ, हमें जो भी कुछ करना था हम कर चुके हैं। Okay, obtain the HM05। वाह यार, यहाँ पर लेंस ने हमें HM05 दिया वर्लपूल, जो कि अच्छी बात है। अब इसका यूज़ बार बार होने वाला है, तो चलते हैं बाहर। ठीक है भाई, बहुत सारी बातें हो गई, हमने पहले बहुत सारी बातें कर ली हैं। Okay, the journey to become the Pokemon champion is long and difficult. बिल्कुल, knowing that will you keep doing? Yes I see. Lance really यार एक कमाल का ट्रेनर, एक कमाल का चैंपियन है। और आने वाले टाइम में यार मेरा सामना ऑब्वियसली लेंस से होगा, तो देखते हैं कौन जीतने वाला है। मैंने वैसे भी सोचा ही है मेरे एम्फ्रॉस को लड़वाने के लिए ड्रैगनाइट से, वो सच में कमाल की बैटल होगी। तो यहाँ पर देखते हैं कोई गेट है शॉर्टकट हमें जाने के लिए, तो नहीं यार यहाँ पर कोई भी शॉर्टकट नहीं है, हमें पैदल ही जाना होगा। और मेरे पास में कोई एस्केप रोप भी नहीं पड़ी, एक बार देख लेते हैं। देखते हैं, यहाँ पर नहीं है, यहाँ पर भी नहीं है, यहाँ पर भी नहीं है। ओके, तो लगता है मुझे पैदल ही जाना होगा, तो यहाँ से बाहर जाना होगा पैदल। तो कोई बात नहीं, चलते हैं, पास ही है, ज़्यादा कुछ नहीं है दूर, शॉर्टकट है वैसे भी। और ड्रैगनाइट को देखने के बाद मेरा भी मन हो रहा है जैसे हमारे पास में भी एक ड्रैगन pokemon होना चाहिए, और हमारे पास में एक गैराडोस है जिसे मैं ट्रेनिंग देने वाला हूँ, और हम उसे अपनी टीम में भी रखेंगे, उसका यूज़ भी ऑब्वियसली करने वाले हैं, पर फिलहाल नहीं, बाद में। अभी के लिए हमारी टीम में ये pokemon काफ़ी हैं। और हमें यहाँ पर काफ़ी सारी पोकेबॉल्स मिली हैं, हाइपर पोशन वगैरह। यहाँ पर क्या है, ऊपर साइड में चलते हैं, ये रहा। तो ये था वो शॉर्टकट जहाँ पर हमें आना था। और ये क्या है, तो यहाँ से चलते हैं ऊपर से। ओके, ये रहा। तो यहाँ पर यार हम लोग बाहर आ चुके हैं। और गाइस मैं तुम सभी को एक चीज़ बताना चाहता हूँ, जो सिल्वर है ना वो कंफर्म जियोवानी का बेटा है। ये फैक्ट मैंने तुम सभी को पहले भी बताया था, तो हाँ ये चीज़ पक्की है। और नेक्स्ट टाइम ना हम यहाँ की gym battle करने वाले हैं, तो मैं इस चीज़ के लिए बहुत ज़्यादा एक्साइटेड हूँ लड़ने के लिए इस वाली gym battle को। एनीवेज गाइस, इस वीडियो को लाइक कर देना, कमेंट करना और सब्सक्राइब कर लेना न्यू हो तो, और भी इस वीडियोस के लिए। तो मिलते हैं हम नेक्स्ट गेम प्ले में, तब तक के लिए गुड बाय।